Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics So friends, आज के इस वीडियो में basically कुछ हम practice questions करने वाले हैं और ये मैंने आपके syllabus के according बनाया है तो आपका जो biological sciences वाला paper है उसमें जो आपका first part आता है जहाँ पर उसमें forensic medicine and जो आपका anatomy वाला portion है जहाँ पर basically injuries वागेरा के बारे में discuss किया गया है तो वहाँ से हमने कुछ questions को बनाये हुआ है आज हम 10 questions discuss करेंगे और आगे हम इसी तरह से कुछ-कुछ questions आपके साथ discuss करते चलेंगे ताकि आपकी जो proper practice है वो सही तरह से चलती रहे तो आज जो 10 questions है यहाँ पर जो आपकी death investigation वाला portion रहता है उसके questions ने जहाँ पर आपको injuries के भी questions देखने को मिलेंगे post-mortem examination के भी questions देखने को मिलेंगे तो चले स्टार्ट कर लेते हैं और यहाँ पर सबसे पहले आपके साबने पहला question है which among the following is not the type of asphyxial death तो सबसे पहले यह समझते हैं कि asphyxial death क्या होता है so basically asphyxial death का मतलब होता है जब आपकी body के अंदर oxygen की supply कम हो जाती है reduction of the oxygen supply और यह reduction किसी भी वजह से हो सकता है तो इसको भी जो asphyxia देता है इसको हम किस वजह से आपका oxygen का supply कम हो रही है उसके according इसको हम अलग-अलग types में classify करते हैं तो asphyxia का simple सा मतलब है आपकी body में oxygen की supply जब कम होगी तो आपकी जो lungs होते हैं उनकी functioning नहीं हो पाती है क्योंकि वो आपका basically oxygen की supply पर ही work करते हैं तो जब यह दोनों condition आती है तो उसकी वजह से जब death होती है तो उसको हम बोलते है asphyxial death अब asphyxial death जो रहती है उसको भी हम further classify करते हैं अलग-अलग types में तो उसमें पहला आता है आपका strangulation strangulation का simple सा मतलब होता है जो आपका basically homicide का condition होती है जहाँ पर कोई individual किसी दूसरे individual का जो neck रहती है neck portion उस पे pressure apply करता है और pressure apply करने की अलग-अलग methods होते हैं तो वो कौन से होते हैं वो अभी हम detail में जब इसका separate video में upload करूंगी यह asphyxia के कितने types होते हैं और उनके कितने sub types होते हैं वहाँ पर हर एक type की asphyxia का फुरा detail में देखेंगे क्या-क्या होता है और वो उसमें further क्या-क्या जीजे होती हैं तो पहला type आगे आपका strangulation second type होता है आपका suffocation suffocation का मतलब होता है जब आपकी body में oxygen की supply कम हो रही है और यहाँ पर basically आपके neck region पे pressure apply नहीं होगा यहाँ पर basically जो आपका nose रहती है जो आपकी mouth रहता है तो जो basically जहाँ से आपकी body के अंदर oxygen की supply होती है जो major portion होता है तो जब उसको block कर दिया जाता है तो वो आपका कहलाता है suffocation इसके बाद में next आ जाता है drowning drowning का मतलब होता है जब किसी भी victim या फिक किसी भी individual की body जो रहती है water के अंदर immerse हो जाती है submerged हो जाती है जिसकी बजासे उनकी चारो तरफ उनकी जो surrounding देती है आपके water ही available होता है तो जब water available है तो आप oxygen का intake नहीं कर पाएंगे तो ये चीज़ आप ही कहलाती है drowning death इसके बाद में next आता है आपका hanging hanging basically simple सा वही चीज़ होती है कि आपका जो भी individual है इस तरह का कोई individual है तो उसका जो neck region है उस पे कोई knot लगा कि उसको लटका दिया गया है तो ये hanging होती है अब ये hanging भी कुछ अलग-अलग इसके further types होते है तो ये कौन-कौन जे types होते है ये सारा हम समझेंगे बाद में लेकिन अभी तक आप इतना समझ लेजे कि जो asphyxia होता है इसके major जो classification होता है वो 4 तरह में classify करते है strangulation, suffocation, drowning and hanging तो ये major आपकी 4 तरह के asphyxia or death हो गई अब जो आपकी यहाँ पर मैंने options दिये है ये options basically जो इसके भी further sub types होते है उसके अंदर से मैंने बताया है तो इनको हम देख लेते है तो यहाँ पर working जो रहता है ये आपका asphyxia or death है और ये basically suffocation के अंदर आता है suffocation का एक sub type होता है जिसको हम बोलते है working तो working में होता क्या है basically ये आपका नीचे जो कुछ मैं explain करूँगी कि वो सब कुछ नीचे लिखा भी होगा तो आप इसको अराम से देख लेजएगा तो working में होता क्या है जो smothering होती है तो पहले individual के death smothering से करते है smothering के बाद में traumatic asphyxia follow करी जाती है तो smothering में पहले तो smothering ही समझ लेते है smothering जो रहता है आपका एक तरह कर suffocation की वजह से ही होने वाला यह आपका type होता है इसको हम smothering बोलते हैं यहाँ पर जो भी individual है उसकी जो nose है और जो उसका mouth है तो इन दोनों ही चीज़ों को block कर दिया जाता है with the help of pillow with the help of any other material it may be a cloth piece it may be a cotton यह कुछ भी हो सकता है तो वो चीज़ की help से जब mouth और nose की जो interior passage रहता है air passage रहता है उसको हम block कर देते हैं तो वो कहलाता है आपका smothering और smothering के अलावा यहाँ पर बिताया है traumatic asphyxia तो traumatic asphyxia जो रहता है यहाँ पर जो भी individual का chest होता है उसके काफे जदा force अपलाई होता है जिसकी वज़ा से जो उसकी chest available होता है chest में जो ribs होती है जो उसमें chest में lungs अवेलिबल होते है तो उसमें बहुत ज़ादा compression अपलाई होता है जिसकी वज़ा से individual oxygen का intake नहीं कर पा रहा होता है और आपके जो lungs होते है उसमें भी damage cause होता है तो ये चीज़ आपकी कहलाती है traumatic asphyxia तो ये हो गया आपका traumatic asphyxia और यहाँ पर अगर हम बात करें बचा आपका choking तो choking basically क्या होता है जो आपकी entry passage होता है air का जहां से आपका जैसे की मान लीज़े गेरा आते है जो कि आपके lungs में जाकर इंटर कर जाते है तो अब यहाँ पर जितनी भी vessels use होई है basically जो आपका entry passage है जब इसमें किसी भी वज़ा से blockage हो जाता है अब इसमें ये भी हो सकता है कोई food particle इंटर कर गया हो या कोई भी तरह का foreign object जब इस entry passage को block कर देता है उसकी वज़ा से आप air का intake नहीं कर पा रहे होते है तो वो जो condition आती है वो कहलाती है choking तो यहाँ पर जो आपकी asphyxial death पूछी गई है तो यह तीनो तरह ही आपकी asphyxial death का ही होते है बस यह अलग-अलग जो major इसके types होते है उनके subtypes होते है तो यह तीनो ही आपकी asphyxial death के ही type है तो correct answer हो जाएगा इसका option number D that is all of these are the type of asphyxial death अब आगे चलते हैं और basically जो कुछ मैंने यहाँ पर आपको बताया है वो सब कुछ यहाँ पर लिखा भी हुआ है तो आप इसको एक बार read भी कर लिजेगा next question है आपका who devised the rule of nine तो जो rule of nine है इसके बारे में किसने बताया है तो rule of nine जो है यह scientist थे Pulaski and Tennyson इन्होंने rule of nine के बारे में बताया था rule of nine क्या होता है यह अभी आपका आगे question है तो इस वरे से मैं इसको यहाँ पढ़ने बताऊंगी तो यहाँ पर इसका एक छोटा सा point और है कि जो आपका rule of nine है इसको device किसने किया था मतलब इसके बारे में बताया था यह Pulaski and Tennyson ने 1947 में और इसके बारे में publish किया था यानिकि जो paper publish होता है वो publish किया था A.B. Wallace ने 1951 में अब यह आपका A.B. Wallace ने इस rule के बारे में publish किया था तो इसी वजह से जो आपका rule of nine होता है इस rule of nine को हम Wallace rule of nine भी कहते है क्यों कहता है क्योंकि यह आपका scientist जो थे उन्होंने ही इसके बारे में बताया था तो इसको बोला जाता है Wallace rule of nine अब आपका next question यही है कि rule of nine जो है उसका use किस purpose से करते है उससे basically हम क्या determine करते है तो simple सा है जो आपकी body रहती है आपकी options अलगल है कि आप देख लिजएगा बाकी correct आशर बता देती हूं कि जो individual की body रहती है तो उसमें जो burning हुई है तो कितनी percentage तक burning हुई है इस चीज़ को identify करने के लिए हम rule of nine को apply करते हैं तो correct answer है option number C percentage of burned body अब इसमें होता क्या है मान के चलिए ये एक individual है मैं थोड़ा सा बस आपको समझाने के परपर से बता रही हूं ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ ये I think मैं rule of nine बताया था फिर मैं आपको repeat कर देती हूँ rule of nine में ये आपका individual है तो यहाँ पर ये जो इसका है ये front side है ये वाला जो है इसका back side है अब यहाँ पर ये चीज़ समझे है कि जो आपका head और neck वाला region है इसके लिए आपका 4.5 यानि कि 4.5% आपका दिया जाता है और जो back side रहता है उसके लिए भी same है 4.5% यानि कि 4 is to 1 by 2% तो आप इसको कैसे भी समझ सकते है यानि कि आपका head और neck region इसके बाद में जो आपके hand आते है तो hand का भी जो front side रहता है उसके लिए 4.5% हर एप इच arm के लिए रहता है और इसी का अगर हम back side मिलब hand के back side की बात करें तो उसके लिए भी आपका 4.5% रहता है उसके इलावा यहाँ पर जो आपकी body रहती है तो आपकी body का जो anterior portion रहता है उसके लिए आपका 9% रहता है और इसी में आप अगर back side की बात करें तो वहाँ भी आपका 9% लिया जाता है इसी body का जो posterior region होता है आपका trunk का जो posterior region होता है जो abdominal region होता है उसके front side की बात करें तो यह 9% रहता है और आपकी वही back side की बात करें तो वह भी 9% रहता है इच लेग के लिए front portion आपका 9%, back portion आपका 9%, ठीक है, और जो आपका perennial region रहता है, उसके लिए आपका एक side से ही माना जाता है, front side से और वो आपका रहता है 1%, अब यहाँ पर मान लिजे किसी भी body को भी individual की body burn हुई है, तो अब यह जो आपका body weight है, उसके according यह percentage दी गही है, और जो आपका body burn हुई है, तो उसको हम check करते हैं कितने percentage तक body burn हुई है, और इससे यह पता चलता है, कि जो वहाँ पर आग लगी हुई थी, जो भी fire की condition वहाँ पर थी, तो वो कितने तक की fire वहाँ पर रही होगी, तो इस चीज को find out करने के लिए यहाँ पर इस चीज हम पता कर कि इसमें अगर हम front or back ना करें, overall बात करें, तो head and neck region के लिए 9% रहता है, जो आपका anterior portion है, आपके body का, वो अगर हम front or back ना करें, तो total 18%, posterior region के लिए 18%, perineal region के लिए 1%, each arm के लिए 9%, यानि कि 9 इसके लिए भी रहेगा, 9 इसके लिए भी रहेगा, each आपका जो leg है, उसके लिए 18% front and back, अगर हम add करें, तो 18% आजाएगा, तो दोनों ही पैरों के लिए अलग-अलग आपका 18%, तो इस तरह से आपका अगर एक ही में देखना चाहिए, तो एक में इस तरह से आपका bifurcation रहता है, और अगर फ्रेंट और back को आपको अलग-अलग देखना है, तो आपका front or back website में जब हमाई जी website सावी forensics की वहाँ पर ये पूरा मैं आपको questions अप्लोड करूँगी, तो वहाँ पर ये पूरा detail में आपको वहाँ पर मिल जाएगा, कि जो कौन-कौन सी percentage कहां कहां पर कितनी होती है, तो वहाँ से आपको चीसे समझ में अच्छे से आ जाएगी, यह मैं आपको सामने 4 options हैं, तो मैं collect answer बता देती हूँ, जैसे कि आपका जो palm रहता है, तो palm का मतलब रहते है, जहाँ पर सिर्फ आप अपने palm का use कर रहे हैं, मतलब कि यह individual का hand है, इस तरह से, तो यह वाला palm region है, यह वाला wrist का region है, और यह आपकी fingers है, तो अब इसमें से आपका wrist का उसके लिए हम 1% assign करते हैं, तो अब यहाँ पर जो आपका burn वाला rule of 9 था, उसी तरह से कई जगा पर palm rule को भी use करते हैं, जहाँ पर आपकी जो palm का size रहता है, उसको हम 1% देते हैं, तो उसकी size के according हम बाकी body के measurements चेक करते हैं, कहाँ पर कितने कितने burning हुई है, तो उस according आपका percentage पता करा जाता है, मतलब जो size है basically burning का, तो उस size को estimate करने के लिए हम find out करते हैं, तो correct answer हो जाएगा option number B, तो जो कुछ मैंने बताया है, वही यहाँ पर explanation में लिखा भी हुआ, the rule of palm है, is another way to estimate the size of a burn, the palm of the person who is burned, not fingers or rasteria, fingers or rasteria को हटा दिजे सिफ अगर palm की बात करें, तो वो basically 1 percent होता है, आपकी पूरी body का, तो उस according आपका percentage निकाला जाता है, कितनी आपकी body का, कितना area burn हुआ है, अब आजाते हैं, आपने next question की तरफ, और यहाँ पर आपका अगला question है, question number 5, यहाँ पर पूछा गया है, जो somatic death है, और जो molecular death है, इसमें क्या difference है, तो पहले इसका difference समझ लेते हैं, तो आपकी जब भी किसी भी individual की death होती है, तो उसमें होता क्या है, पहले जो आपके hurt होता है, आपके lungs होते हैं, और आपका जो brain होता है, या फिर कह सकते जो nervous system होता है, उसकी functioning दीरे-दीरे करके stop होती है, तो इसमें से अगर किसी भी egg की या तीनों की functioning में stoppage हो ज available होते हैं, जो आपकी cells available होती है, जो भी tissues होते हैं, उनका धीरे-दीरे degradation स्टार्ट होता है, तो वो जो आपकी death की stage होती है, उसको हम बोलते है, molecular death, अब यहाँ पर एक चीज़ आपके mind में question आना चाहिए, कि जो organs का transplantation होता है, तो उस time पर क्या कौन से death यूज करी जाती है, तो जब organ transplantation होता है, तो उसके लिए, जो आपकी somatic death रहती है, यह useful होती है, अब यह क्यों होती है, क्योंकि जो somatic death है, उसमें क्या रहता है, कि जब somatic death रहती है, तो उस time पर ऐसा नहीं होता है, कि जो body है, वो पूरी तरह से dead हो चुकी है, उसके कुछ organs ने functioning करना बंद करा है, तो उसको अगर हम replace कर दें, उसको अगर हम change कर दें, तो हम उसको वापस से life कर सकते हैं, यह basically उतना असान नहीं होता है, बस मैं आपको समझाने के purpose से बता रही हूँ, तो somatic death का use जो रहता है, जो organs का transplantation होता है, उस purpose से किया जाता है, अब आपकी options पर आ जाते हैं, तो पहले तो बोला गया है, somatic death is death of tripods of life, तो जो tripods of life होते हैं, basically इसको अब bishops tripod of life भी कह सकते हैं, तो जो आपका heart है, यानि की circulation है, जो आपका respiratory system है, और जो आपका nervous system है, तो अगर इन तीनों की functioning stoppage हो जाता है, इन तीनों की functioning रुख जाती है, तो वो आपका basically somatic death cause करता है, और ये तीनों का combination ही कहलाता है, tripod of life, तो ये आपका बिल्कुल सही है, then आपका बोला गया है, molecular death is death of body at cellular level, तो ये भी बिल्कुल सही है, कि जो आपकी body में cells available होती है, जब देरे-देरे करके उनकी death होना start होती है, तो वो आपका molecular death कहलाता है, तो ये आपका बिल्कुल सही है, next ब molecular death को हम cellular death भी कहते है, तो ये statement भी आपका बिल्कुल सही है, option number C में बोला गया है, asphyxial death is a part of somatic death, तो asphyxial death बिल्कुल आपका somatic death का part होता है, यहाँ पर एक जोगा समझेगा, कि अगर आपकी जो nervous system होता है, जो brain होता है, उसकी functioning stop होती है, तो वो condition जो आपकी कहलाती है, वो हम बोलते है, asphyxia, और इसके अलावा, जो आपका circulatory system होता है, यानि कि जो आपका heart रहता है, उसकी functioning stop होती है, तो उसको हम बोलते है, syncope, syncope, तो ये तीनों नाम एक तो आप याद रखेगा, तो अब उसे एक warning, जो asphyxial death है, यह आपका somatic death का part हो गया, क्योंकि asphyxial death होती है, तो यह आपका बिल्कुल सही है, next आपका बोला गया है, cells and biomolecules degradation, यह आपका molecular death का part हो, यह भी बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर इस question का correct answer हो जाएगा, all are correct, तो आपका statement A है, B है, C है, वो तीनों के तीनों बिल्कुल सही है, अब आगी चलते हैं, और यहाँ पर आप आपका next question है, basically जो मैंने बताया है, वो सारा का सारा यहाँ पर explained format पे लिखा हुआ है, तो आप इसको read कर लिजए है, बागी आप चाहिए तो इसका screenshot ले सकते हैं, next question है यहाँ पर आपका, how many changes are generally seen in post-mortem, तो जबी बी किसी की, किसी भी individual की death होती है, तो उसके बाद में, जो आपका early changes, और तीसरा होता है आपका late changes, अब इसके भी further classification होते हैं, इसके अंदर आपका आता है, liberty, rigidity, algor mortis, liver mortis, basically liberty का ही दूसरा नाम होता है, और यहाँ पर आपके बहुत सारे अलग-अलग types आते हैं, आपकी eye में changes होते हैं, skin में changes होते हैं, और इसके अलावा यहाँ पर आपके post mortem का ही part होते हैं, जो कि कहीं ना कहीं, आपकी early changes, late changes, और immediate changes के अंदर आते हैं, तो इस question का correct answer हो जाएगा, all of these, that is option number D, तो यहाँ पर बहुत चीज़ लिखी होई, आप इसको एक बार देख लेंगे, next यहाँ पर आपका है question number 7, what is anti mortem injury, anti mortem injury क्या होता है, मतलब इस सर ऐसे define कर सकते हैं, तो पहले तो आप यह समझें कि anti mortem और post mortem injury होती क्या है, तो अगर हम बात करते हैं anti, anti का मतलब होता है, सिर्फ इस ट्राम की बात करें, तो पहले, और यही बात करें post mortem, post मतलब बाद में, तो anti mortem का मतलब है death होने से पहले, post mortem का मतलब है death होने की बा इंजरी कॉज होती है और post-mortem में death के बाद injury cause होती है उसके अरावा, अगर कोई भी injury, death से पहले cause हो रही है तो जहां पर आपकी जो bleeding होगी, जहां पर भी आपकी body में आपका injury cause होई है तो उस जगा से जो bleeding होती है वो normal amount में होगी जितना होनी चाहिए उस particular place पर injury होने की बज़ासे बट post-mortem में क्या होता है क्योंकि आपकी death के बाद में circulator system जो रहता है उसका stoppage हो जाता है तो blood में आपका proper उसका blood का circulation नहीं हो पा रहा होता है जिसके बज़ासे अगर आपकी body के कुछ इस position पर आपका injury cause होई है जहाँ पर आपकी liberty नहीं बन रही है तो वहाँ से आपका उस particular position से कोई भी तरह का blood का flow नहीं देखने को मिलेगा और क्योंकि death हो चुकी है तो blood clotting वाला phenomena भी नहीं देखने को मिलेगा बट उसके अलाबा anti-mortem में क्या रहता है कि death होने से पहले अगर injury cause हो रही है यानि कि anti-mortem injury है तो वहाँ पर जैसे कि माली जी यह एक individual की body है यहाँ पर इस तरह से कुछ कुछ कट लगा तो कट लगने के बाद में इसमें वापस ही constriction भी होगा यह आपका skin का nature है बट post-mortem में ऐसा नहीं होगा बहुत ही थोड़ा से देखने को मिलेगा बट उतने amount में नहीं देखने को मिलेगा जितना होना चाहिए था तो यह सारे कुछ आपके differentiation होते है post-mortem और anti-mortem injury के तो यहाँ पर इस question का correct answer है injuries before death that is option number B और यहाँ पर यह पूरा का पूरा आपका hot steam जो रहती है gases तो उसकी वरह से जब injury cause होती है जो burning cause होती है उसको हम बोलते है scalding अब यहाँ पर जैसे आपका लिखा हुए cold liquid या फिर steam तो कई बार burning जो रहती है वह बहुत ज्यादा cold की वजह से भी cause होती है उसकी वजह से भी damage होता है तो यहाँ पर यह ना सोचेगा कि अगर birth injury है तो वह सेफ heat condition की वजह से यह cause होगी वह आपका cold condition की वजह से भी cause हो सकती है उसके अलब यहाँ पर बोलागए cold stiffening cold stiffening का मतलब क्या होता है कि जब कोई body जो है ऐसे environment में है जहां पर temperature negative में चल रहा है या फिर 0 degree Celsius के आसपास का है तो उस condition में जो body रहती है उसमें काफी ज़्यदा stiffness आ जाती है बहुत ज़्यदा जो muscles होती है वो आपकी stretch हो चुकी होती है काफी ज़्यदा तो वो चीज़ आपकी कहलाती है cold stiffening तो इस question का correct answer है answer number B मतलब option number B और यहाँ पर Scalding क्या होता है वो यहाँ पर लिखा भी हुआ एक तरह का burn injury है जो कि hot liquid या फिर steam की वजह से cause होता है next question है आपका what is medical legal importance of tattoo तो जब tattoo marks रहते हैं उसका क्या medical को legal aspect से importance है तो अगर हम simple से बात करें तो generally tattoo individual किस तरह के बनवाते हैं या तो उनका choice of interest उस तरह का होता है उनका religion वाला कोई mark हो सकता है वो किसी अपने loved one का नाम वगिरा लिखवा सकते हैं उनकी photo बनवा सकते हैं तो general conditions में जो tattoo marks रहते हैं वो इसी तरह के देखने को मिलते है तो इससे हम ये सारी चीज़ों को अग्या लगा सकते हैं और इस तरह से चीज़े जो रहती हैं उसके अलावा एक चीज़ और रहती है कि जो tattoo रहता है तो tattoo बनवाने से कई बार generally आपका जो रहता है वो cancer भी cause हो सकता है तो अगर individual में cancer हो रहा है तो वो भी एक tattoo का impact हो सकता ह है क्योंकि जो यहाँ पर ink use करी जाती है tattoo बनवाने के लिए तो उस ink की वज़ा से आपके body में cancer cause होता है तो यह भी काफ़े important point है तो इसको थोड़े से ध्यान में रख लेगा तो इस question के अगर हम correct answer की बाल के तो option में बोला गया है useful for individual identity बिलकुल सही है religion को हम identify कर सकते हैं जो victim या फिर criminal का loved one होता है उसको भी हम identify कर सकते हैं तो इस question का correct answer हो जाएगा option number D that is all of these तो यहाँ पर इतना मैंने आपको बताया है वो सारा कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है तो आप इसको एक बार पढ़ लीजेगा basically जो mentality है individual की जो name है photo है उनके loved one की nationality है religion है तो यह सब कुछ आप identify कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ टाटो को examine करके अब आजाते हैं अपने last question की तरफ और यहाँ पर आपसे पूछा गया है जो bruise है और जो post-mortem lividity है तो आप इनको कैसे कैसे differentiate करेंगे तो पहले तो यह समझते हैं कि bruise क्या होता है और lividity क्या होता है तो lividity जो रहता ह एक तरह के आपकी बॉड़ी में early change होता है याना कि आपकी death हो गई है dead के 3-4 hours के बाद में आपकी जो बॉड़ी में जो blood available होता है वो सारा का सारा आपकी बॉड़ी की एक side में collect होने लगता है और उस side में basically जो आपके बॉड़ी का dependent पार्ट होता है किसिस surface पे तो उस side आप बलड का कलेक्शन होने लगता है आपकी बोडी में तो वहाँ पर आपकी BODY में Blood Stain नजर आता है तो वो जो Blood Stain होता है बिसिकली वो आपका कहलाता है Post Mortem Liberty और rys का मतलब क्या होता है कि कोई भी इंडिवीजन है उसकी बॉड़ी पर किसे ने बहुत जोड़ से इंपक्ट किया, कुछ बहुत जोड़ से मारा या फिर उसका कहीं लड़ गया हाथ पर या जो भी तो उसकी वज़ा से आपकी बॉड़ी में ब्लड स्टेन नजार आता है वो आपका ब्रूस कहलाता है और ये जो ब्रूस होता है जो आपके बॉड़ी के अंदर अवेलिबल ब्लड वैसल होती है, कापिलरीज होती है उनके रप्चर की वज़ा से होता है और उसकी वज़ा से जो आपका ब्लड वहाँ पर रहता है तो वो जीज़ आपकी ब्रूस कहलाती है तो ब्रूस और पोस्ट मॉटम लिबिडिटी दोनों में बहुत डिफरेंस होता है बट अगर थोड़ा से ध्यान से ना देखा जातो इनमें कंप्यूजन भी कॉस हो सकती है तो अब यहाँ पर ऑप्चिन पर आ जाता है और पहले ऑप्चिन में लिखा हुआ है पोस्ट मॉटम लिबिडिटी इस कलेक्शन ओफ ब्लड डियू टू स्टॉपपज ऑफ ब्लड सर्कुलेशन तो यह बिल्कुल सही है लिबिडिटी शोज वेरियेशन इन कलर ऑफ स्टेंज इन इट बिसिकली जो लिबिडिटी रहती है तो जो भी इंडिवीडियू है उसकी डेच किस पर्टिकुलर पॉईजन की वजह से हुई है वह चीज पर आपका डेपेंड करता है कि जो भी लिबिडिटी कॉज होगी वह किस कलर की कॉज होगी तो यह पूरा एक टेबल मैंने आपको एक बार बताया था एक वीडियो में तो उम्मित करते हैं आप लोगों ने देख रहा अगर बट अगर नहीं देखा है तो मैं उस को जल्दी ही उसका वी एक वीडियो एक सेपरेट बना दूगी तो वह पूरी लिस्ट है वह आपको मिल जाएगा तो यह आपका लिबिडिटी बेसिकली डेपैंड करता है कि किस वजह से आपकी डेथ होई है बट जो आपकी ब्रूज होता है उसमें बहुत ज़रे देखने यह पर जो जो डोज रहता है यह डिपन ले करता है किस तरह से इंज़री कोई यह 12जेग्न को फॉ लोगता वही सारी कलर्स हर तरह की ब्रूज में हर तरह की बॉर्डी में देखने को मिलेंगे बट लिबिडिटी में ऐसा नहीं होता है यह आपका यही बिल्कुल सही हो जा questions करें हैं और उम्मीद करती हूं आपको सारे questions समझ में आए होंगी और यह basically बहुत ही अच्छी quality के questions थे आपने अगर fact का paper देखा होगा तो बहुत difficult questions नहीं आये थे तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हैं मैंने यह 10 questions को frame कर वाया था तो उम्मीद करती हूं आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा और यह जो आपकी पूरी PDF थी यह आपको हमारी website पर available हो जाएगी तो वहां से जाकर आप इसको देख सकते हैं और बाकी आप चाहिए तो उसके नेक्स्ट वीडियो हो जाएगा तो वहां से भी बहुत डिटिल में हम सब कुछ करने वाले हैं तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में यही वीडियो को शेर जरूसे कर दीजहेगा ताकि सभी तक यह वीडियो पहुंच जाएए और सभी लोग अपनी net की preparation विसेकली कर लेंगे for daily updates and thank you so much for joining me here.